एलो फ्रेंड वेलकम टू सुपंच स्टडी चैनल आज किस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं बिहार टेक्निकल सर्विस कमिशन बिहार तक्निकी सेवा आयो की तरफ से आई एक इंपोर्टेंट अपडेट फॉर्म मोडिफिकेशन को लेकर जैसा कि आप सभी को पता है बिटी एसी जेई में आप लोग की 6389 पोस्ट पर वेकेंसी निकाली गई थी पिछले एयर आप लोग की मार्च के लगवग जिसमें फॉर्म फिलब करवाया गया और जिसमें दो-तीन महिने के बाद जो है केस फाइल कर दिया गया बिटी एसी के ऊपर कुछ रिजर्वेशन को लेकर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का केस था कुछ ही एज ग्रूप को लेकर तो भढ़ नहीं पाया थे उन सभी केंडिडेट के लिए जो है फॉर्म रियाउपन हुआ था तो आएज जानते हैं कि फॉर्म मोडिफिकेशन कब से अन होगा जो केंडिडेट इसमें फॉर्म फिलब की है और फॉर्म मोडिफिकेशन कैसे करें इसके रिगार्डिंग भी आप आप लोगों को बताएंगे तो आए जानते हैं क्या है पुरा का पुरा अपडेट बिटिएस्टी की तरफ से जैसा कि देख रहे हैं यह बिहार तक्निकी सेवा आयो की तरफ से अपडेट आया है एक बटा दोजर उननिस के संदर्व में या आप लोग का विज्यापन संख को खोर कर सुधार मोडिफिकेशन किये जाने है तू दिनांग 2322 से दिनांग 6322 तक दिती निर्धारित किया जाता है आप लोग का ultrap कडिकेशन का यह देट दिया गया है जो टो मारच2020 जे लेके और safe मार्च2020 तक दियागया है यश्जडेट में आप अपना फर पाएंगे तो वो तो आप लोग का दो मार्ज को ही पता लगेगा कौन-कौन से कॉलम खुले हैं आप लोग का मोडिफाइ करने के लिए तो उक्त सुधार मोडिफकेशन को छेतरों को छोर कर मात्र एक बार ही संभा होगा आप लोग ध्यान देंगे एक बार ही मोडिफाइ करने का आपको मौका दिया जाएगा उसके बाद नहीं दिया जाएगा इस अबदी में कोई नए आवेदन जैसे की रेजिस्ट्रेशन, पेमेंट, फाइनल सम स्विकार नहीं होंगे इसमें कोई भी नया आवेदन स्विकार नहीं किया जाएगा जैसा की दिया गया है और 2-3-2020 को यह पता लगेगा कौन-कौन सा जो है आप लोग का कॉलम खुला है मोडिफाइ करने के लिए तो कोई जो भी आता है आप लोग का अपडेट BTSC की आज के इस वीडियो में इतना ही थैंक्स फर वाचिंग